वहीं ब्लड वेसल्स ऑफ गट यानी जीआईटी। तो देखो डायाफ्राम से जब एओर्टा निकलता है तो वो कुछ सेंटीमीटर नीचे ही हमारी जो ब्रांच देता है उसे कहते हैं सीलियक ट्रंक, जो कि फोरगट को सप्लाई करती है up to second part of duodenum. यहाँ से आगे एक सेंटीमीटर नीचे होती है सुपीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी, जो कि सप्लाई करती है मिड गट को up to two third of the transverse colon तक। और फिर नीचे होती है एक इंफीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी, जो कि बाइफर्केशन ऑफ एओर्टा से तीन से चार सेंटीमीटर ऊपर होती है और ये सप्लाई करती है हाइंड गट को up to level of the anorectal canal. Levels देखें तो ये टी ट्वेल्व से एल वन के दरमियान का लेवल है। एल वन के लेवल पे सुपीरियर मेसेंटेरिक है और एल थ्री के लेवल पे इंफीरियर मेसेंटेरिक है। रिलेशंस में देखें तो सीलियक ट्रंक एक से दो सेंटीमीटर लंबी है, one point two five centimetre लंबी है। इसके एंटीरियरली आती है लेसर कर्वेचर और लेसर सैक, नीचे आती है बॉडी ऑफ पैंक्रियाज और पीछे तो definitely this is the aorta. जो हमारी सब फिर आगे ये ब्रांचेस दे देती है। सुपीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी के सुपीरियरली और एंटीरियरली है हमारी बॉडी ऑफ पैंक्रियाज, इसके नीचे है अनसीनेट प्रोसेस ऑफ पैंक्रियाज। और जब ये आगे कंटिन्यू करती है तो यहाँ पे है थर्ड पार्ट ऑफ डुओडेनम। तो जब यहाँ पे प्रेशर ज़्यादा होगा, थ्रोम्बस एम्बोलिज्म होगा, तो ये थर्ड पार्ट ऑफ ड्यूोडेनम इन दोनों के दरमियान कंप्रेस हो जाएगी, जिसे कहेंगे नट क्रैकर सिंड्रोम। आगे ये मेसेंट्री की दोनों लेयर्स के दरमियान मूव करेगी। जो है हमारी ये inferior mesenteric artery L three के लेवल पे राइज करती है और यहाँ पे आगे वो अपनी ब्रांचेस दे देती है। हमारे सीलियक ट्रंक की तीन मेन ब्रांचेस हैं। सबसे पहली ब्रांच तो है हमारी लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी, जो कि शॉर्टेस्ट ब्रांच है। ये देखें, ये आगे आके कुछ देती है एसोफेगियल ब्रांचेस और फिर ये आगे लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी के तौर पर कंटिन्यू करती है और यहाँ पे कुछ शॉर्ट गैस्ट्रिक आर्टरीज देती है। ये है हमारी कॉमन हेपेटिक आर्टरी, जो कि आगे अब यहाँ पे इसके एंट्रम के लेवल पे अपनी एक ब्रांच देती है जो डाउनवर्ड मूव करती है और इसे कहते हैं गैस्ट्रोड्यूडेनल आर्टरी। ये इसकी लार्जेस्ट ब्रांच है गैस्ट्रोड्यूडेनल। गैस्ट्रोड्यूडेनल आगे देती है सुपीरियर पैंक्रियाटिकोड्यूडेनल और यहाँ पे राइट गैस्ट्रो एपिप्लोइक आर्टरी। ठीक है, तो अब ये जो सुपीरियर पैंक्रियाटिकोड्यूडेनल है ये पैंक्रियाज और ड्यूडेनम को सप्लाई करती है और ये जो राइट गैस्ट्रो एपिप्लोइक आर्टरी है ये आगे चल के इस साइड पे एनास्टोमोज करती है स्प्लीनिक के साथ। और यहाँ पे इसने आगे चलते ही एक दी राइट गैस्ट्रिक आर्टरी जो कि लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी के साथ सप्लाई करती है एनास्टोमोस, और ये दोनों lesser curvature of the stomach पूरे को सप्लाई कर देते हैं। अब आगे जी बन गई ये proper hepatic artery. Proper hepatic artery आगे राइट और लेफ्ट हेपेटिक आर्टरीज देती है, जो कि आगे किस में जाएगी, डेफिनेटली लिवर में। राइट जो हेपेटिक आर्टरी है वो आगे देती है सुपरफिशियल और डीप ब्रांचेस। ये किस में आगे उसने एक सीलियक आर्टरी ब्रांच दी है जिसने अपनी ये ब्रांचेस दी हैं गॉल ब्लैडर को सप्लाई करने के लिए।
ये लास्ट पे अब लार्जेस्ट ब्रांच जो सीलियक ट्रंक की है वो है ये सप्लीनिक आर्टरी। देखो स्टमक के पीछे से मूव कर रही है और एंड पे आके ये हाइलम ऑफ सप्लीन में आके डिवाइड होती है और सप्लीन को ब्रांचेस देती है। इसके अलावा ये देती है ब्रांचेस पैंक्रियाज को, उसकी बॉडी को जो देती है वो होती है एंटीरियर आर्टीरिया पैंक्रियाटिका मैग्ना और टेल को देती है आर्टीरिया कॉर्डा पैंक्रियाटिका, और दोनों मिलकर एनास्टोमोज करती हैं डोर्सल आर्टरी के साथ। इनके अलावा ये देती है ऊपर को short gastric arteries fundus of stomach के साथ, और एक नीचे देती है left gastroepiploic artery greater curvature पे, जो कि ये राइट गैस्ट्रोएपिप्लोइक आर्टरी के साथ यहाँ सारा सप्लाई करती हैं। अब ये हमारी हो गई सीलियक ट्रंक। हम बात करते हैं हमारी सुपीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी की, जो कि ये देखो मेसेंट्री की दोनों वॉल्स के दरमियान मूव कर रही है। अब ये राइट और लेफ्ट ब्रांचेस देंगी। राइट पे सबसे पहले ये ब्रांच देती है मिडल कोलिक, जो कि यहाँ पे ग्रीन से शो हुई हुई है। तो बाद में तो मिडल कोलिक क्या है, ये मिडल कोलिक ब्रांच है जो कि राइट और लेफ़्ट ब्रांचेस देती है और ये ट्रांसवर्स कोलोन को सप्लाई करती है अप टू टू थर्ड। तो यहाँ पे देखो ये ब्रांचेस दे रही है, यहाँ पे आके फिर एनास्टोमोज करेगी लेफ़्ट कोलिक ब्रांच के साथ जो कि इन्फीरियर की ब्रांच होगी, और यहाँ पे ये राइट कोलिक के साथ एनास्टोमोज करती है। नेक्स्ट इसने ब्रांच दी अपनी राइट कोलिक जो कि मिडल कोलिक के साथ एनास्टोमोज करती है ऊपर जाते हुए, और नीचे जाते हुए ये इलियोकोलिक के साथ एनास्टोमोज करती है। और ये एंड पे इसने अपनी इलियोकोलिक ब्रांच दी, जो कि आप देखो इसके नाम से ज़ाहिर है, एक वो देगी इलियम को सप्लाई करेगी, एक वो सप्लाई करेगी कोलोन को। फिर ये दो और ब्रांचेस देती है जिसमें एक अपेंडिक्स को सप्लाई करने वाली अपेंडिकुलर और एक सीकल ब्रांच देती है सीकम को सप्लाई करने के लिए। तो ये राइट के साथ ये लेफ़्ट ब्रांचेस भी हैं जो कि जिजनल और इलियल ब्रांचेस हैं बारह से पंद्रह। ये अब देखो यहाँ पे जिजनम इलियम है उसको सराउंड करेगी, तो एनास्टोमोज करेंगे एक दूसरे के साथ ही फॉर बना के आर्टीरियल आर्केट्स जो के बाद में अपनी वेन्स देंगे तो वेजा रेक्टा बनाएंगे। नेक्स्ट हम इंफीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी पे आते हैं। ये देखें तो इंफीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी पहले अपनी ब्रांच देती है लेफ्ट कॉलिक जो कि ऊपर की तरफ मूव करती है, फिर सुपीरियर और इंफीरियर अपनी मतलब असेंडिंग डिसेंडिंग ब्रांचेस देती है, जो कि ये देखो ट्रांसवर्स कोलोन का वन थर्ड पार्ट और जो डिसेंडिंग कोलोन है उसके अपर पार्ट को सप्लाई किया उसने। और एंड पे एनास्टोमोज हुई हाईएस्ट सिग्मोइडल आर्टरी के साथ, क्योंकि यहाँ सिग्मोइड कोलोन है ना, तो अब यहाँ पे इसकी दूसरी ग्रीन वाली ब्रांच दी है इसने सिग्मोइडल अपनी आर्टरीज। सिग्मोइडल आर्टरीज जो हैं वो दो से चार होती हैं नंबर में, और ये सिग्मोइड के साथ अपनी काफ़ी ब्रांचेस देती हैं इसको सप्लाई करने के लिए।
अब ऊपर से एनास्टोमोज किसके साथ करेगी? लेफ्ट कोलिक के साथ। यहाँ एनास्टोमोज किसके साथ करेगी? सुपीरियर रेक्टल के साथ। सुपीरियर रेक्टल इसकी तीसरी ब्रांच है हमारी इंफीरियर मेसेंटेरिक इसी की कंटिन्यूशन है और ये सप्लाई करती है रेक्टम को। ये पायरस करती है इंटर जो मस्कुलर कोट है रेक्टम का, उसमें जाके एनास्टोमोज इसकी ब्रांचेस करती हैं और एक बना देती हैं loop around the rectum in the lower part. और ये फिर आगे नीचे जो है रेक्टम की इंफीरियर और मिडल ब्रांचेस के साथ कम्युनिकेट करती हैं और ये इंफीरियर जो मिडल ब्रांचेस हैं वो एनल कैनाल की उसके साथ मिलके ये रेक्टम को कंप्लीट सप्लाई कर देती हैं। तो ये हमारी हो गई तीन मेन आर्टरीज। अब वेन्स, वेन से पहले ये देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ इलियोसिक कोलिक, मिडल कोलिक जो है हमारी right colic, middle colic, left colic, sigmoid. तो ये जितनी भी अभी तक हमने आर्टरीज पढ़ी हैं ना यहाँ की, वो सब मिलके बनाती हैं मार्जिनल आर्टरी ऑफ ड्रमंड। क्योंकि ये देखो ये कुछ सेंटीमीटर 2.5 से 3.8 सेंटीमीटर फासले पे होती हैं इसके, और ये क्या है इस पूरे को सप्लाई करती हैं। तो एक भी जगह कोई एक आर्टरी भी कम हो जाए, उसका राब्ता ना आए, तो बाकी आर्टरीज उसको सप्लाई कर देती हैं। This is the marginal artery. Veins में देखें तो देखो एक है इसकी सुपीरियर मेसेंटेरिक वेन जो कि सुपीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी यानी मिड गट वाले सारे पार्ट्स पार्ट्स को ड्रेन करेंगी। इसकी जो मेन ब्रांचेज हैं वो है इंफीरियर पैंक्रियाटिक और duodenal vein, right gastro epiploic vein, और इसके अलावा जो सुपीरियर मेसेंटेरिक आर्टरी की है उसको वेन्स कुछ देती हैं, उसकी वेन्स को। एक इसके अलावा इंफीरियर मेसेंटेरिक वेन जो कि इंफीरियर मेसेंटेरिक यानी हाइंड गट के सारे रीजन्स को ड्रेन करेगी। तो ये बनती कुछ इस तरह से, सबसे पहले रेक्टम के अंदर वीनस प्लेक्सस भी बनता है, जैसे आर्टीरियल प्लेक्सस था ना, तो वीनस प्लेक्सस बनता है, वो मिलके बनाता है सुपीरियर रेक्टल वेन, वो बाकी वेन्स को ड्रेन करके बनाती है इंफीरियर मेसेंटेरिक वेन जो कि एंड पे आके सप्लेनिक वेन में ड्रेन होती हैं। तो अब यहाँ पे देखो सुपीरियर मेसेंटेरिक वेन, यहाँ से इंफीरियर मेसेंटेरिक सप्लेनिक वेन, और ये दोनों मिलके बनाती हैं पोर्टल वेन, और पोर्टल वेन ड्रेन करती है लीवर में। तो लीवर में ड्रेन करते हुए जनाब ये देखें, ये सप्लेनिक, ये सुपीरियर मेसेंटेरिक, तो यहाँ पे देखो ये पैंक्रियाज को क्रॉस कर रही है और यहाँ पे है duodenum, first part of duodenum, तो ड्यूडेनम भी इनके ऊपर आती है, जिसकी वजह से अब इसके तीन पार्ट बन गए हैं पोर्टल वेन के, इंफ्राड्यूडेनल, सुप्राड्यूडेनल और ड्यूडेनम के पीछे रेट्रोड्यूडेनल। और इसके रिलेशंस भी इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले तो ये इसके ना सब में ही पोस्टीरियर रिलेशंस में आएगी हमारी वेना कैवा, ठीक है, इंफीरियर वेना कैवा। यहाँ पे देखो इसके एंटीरियरली क्या आएगा, neck of pancreas. Retroduodenal part में एंटीरियरली क्या होगा, फर्स्ट पार्ट ऑफ ड्यूडेनम और बाइल डक्ट और गैस्ट्रोड्यूडेनल आर्टरी, और इससे ऊपर वाले पार्ट में आएगी बाइल डक्ट और हेपेटिक आर्टरी एंटीरियरली, और पोस्टीरियरली तो हमने कह दिया इंफीरियर वेना कैवा।
अब जब ये लीवर में आती है तो उस कोर्स को यहाँ पे कहते हैं कि एक इंफ्रा हिपैटिक कोर्स भी है। तो अब जब लीवर में जाएगी ना तो यहाँ पे देखो एक ये राइट है और लेफ़्ट है। जो हमारी राइट ये अपनी ब्रांच देती है ना, ये राइट वाली, जैसे यहाँ पे राइट ये देखो तो राइट क्या होती है, ये शॉर्ट होती है और वाइड होती है और ये सेव करती है सिस्टिक वेन से और एंड पे आके राइट लोब ऑफ लीवर को सप्लाई करती हैं। जबकि जो लेफ़्ट ब्रांच होती है ये लॉन्ग होती है और नैरो होती है और ये रिसीव करती है paraumbilical veins along ligamentum teres और लिगामेंटम वेनोसम से वेन्स, और ये फाइनली ड्रेन करती है लेफ्ट लोब ऑफ लिवर में। तो यहाँ पे देखो ये जो राइट और लेफ्ट वेन्स हैं ये ब्रेकअप करती हैं साइनोसॉइड्स में, वो आगे हिपैटिक वेन में ड्रेन करती है, फाइनली इंफीरियर वेना कैवा में। तो अब यहाँ इसमें आने से पहले, इंफीरियर वेना कैवा में ड्रेन होने से पहले यहाँ कुछ और भी वेन्स हैं, जैसे हमें देखा सीलियक वेन की ब्रांचेस में वो पार्ट नहीं आया, तो यहाँ पे अब देखो एक तो right gastric left gastric vein, stomach के नीचे जो पैंक्रियाटिको सुपीरियर पैंक्रियाटिको ड्यूडेनल वेन वो आके ड्रेन करेगी, पैराअम्बिलिकल वेन्स और यहाँ से सिस्टिक गॉल ब्लैडर की वेन्स वो सब भी इसमें ड्राई ड्राई ड्रेन करेंगी और फिर ये लिवर में आएगी। तो ये जो हमारा पोर्टल है ना यहाँ पे, तो यहाँ पे बड़ा ब्लड स्लोली मूव करता है, जो हमारा जितना भी चीज़ें एब्जॉर्ब हुई हैं, तो इन्हें कहते हैं स्लो स्ट्रीम लाइन फ्लो होता है। तो इसका नॉर्मल प्रेशर होता है पोर्टल प्रेशर 12 से 15 मिलीमीटर मरकरी। अगर ये 40 से ऊपर हो जाए तो हम इसे कहते हैं पोर्टल हाइपरटेंशन। और इसकी कॉजेज़ क्या हैं, लीवर का सिरोसिस हो जाए, पेंक्रियाज जो है वो स्प्लीन जो है उसकी इनलार्जमेंट हो जाए जब वो प्री मेच्योर आरबीसीज की डिस्ट्रक्शन कराए, जिसे हम बंटीज डिजीज़ कहते हैं, या फिर पोर्टल वेन की थ्रोम्बोसिस हो जाए। इफेक्ट क्या है पोर्टल हाइपरटेंशन का कि कंजेस्टिव स्प्लीनोमेगैली होगी, स्प्लीन बड़ी हुई। दूसरा, जब ये सारा रास्ता बंद हो गया तो वेन्स वहीं इकट्ठी होना शुरू हो जाएंगे, वहाँ ब्लड, तो ब्लड इकट्ठे होने से वहाँ एसाइटिस होगी क्योंकि फ्लूइड एक्यूमुलेशन होगी। और तीसरा ये कि पोर्टोसिस्टेमिक कम्युनिकेशन जो हैं वो शो होंगे। तो जहाँ जहाँ पे पोर्टल वेन्स हमारी जो हैं हमारी सिस्टमिक वेन्स के साथ, पोर्टल वेन तो सिर्फ यही है ना, तो जब वो सिस्टमिक वेन्स के साथ मिलती हैं तो इस कम्युनिकेशन में कहते हैं। तो अब देखो एक है अम्बिलिकस के गिर्द एरिया, जब यहाँ पे दोनों, जारी बात है पोर्टल प्रेशर ज़्यादा हुआ तो यहाँ पे ज़्यादा खून जो है वो इधर आएगा तो वो सिस्टमिक में भी ज़्यादा जाएगा, तो यहाँ की जितनी वेन्स हैं वो स्वेल अप हो जाएंगी और इसे कहेंगे कैपुट मेड्यूसे, और ये डायग्नोस्टिक पॉइंट होता है पोर्टल हाइपरटेंशन का। दूसरा एसोफेगियल वायरसेस, एसोफेगस के रीजन में भी दोनों मिलती हैं, वहाँ भी अब खून ज़्यादा होता है तो क्या है कि वेन्स डायलेट हो जाती हैं, तो एसोफेगस की वॉल में ना आपको नीली नीली मोटी मोटी तारें सी नज़र आती हैं जब आप उसको एंडोस्कोपी करते हैं। तो अगर ये रप्चर हो जाए तो क्या होता है, खून आता है, मुंह से खून आता है, हीमेटोमेसिस कहते हैं। तो उसके लिए फिर देखते हैं पोर्टल हाइपरटेंशन की वजूहात जैसे सिरोसिस, बंटीज डिसीज या थ्रोम्बोसिस ऑफ पोर्टल वेन। तीसरा हेमरॉइड्स, एनल कनाल में भी एक इसका एनास्टोमोसिस होता है, तो वहाँ पे रप्चर हो जाए तो क्या है कि रेक्टम से खून आ रहा होता है, उन्हें हेमरॉइड्स कहते हैं।
तो सिरोसिस ऑफ लीवर में वो कहते हैं कि फिर हम क्या करते हैं, शंट ऑपरेशन कर देते हैं कि सिरोसिस में ऑफ लीवर में लीवर की वफ़ात हो गई है भाई, तो अब क्या है कि यहाँ तो खून जाना ही नहीं है, तो मुझे अब खून यहाँ से कहीं और तो भेजना है ना, तो इसलिए क्या करते हैं कि डायरेक्टली उसका एनास्टोमोज कर देते हैं इन्फीरियर वेना कैवा के साथ या लेफ़्ट रीनल वेन के साथ। आगे वो कहता है कि अगर जो है हमारे खून में जैसे इंटेस्टाइन से टॉक्सिक सब्सटेंसेस आएंगी तो वो सारी किस तरह लीवर में चली जाएंगी, जिसकी वजह से सिरोसिस ऑफ लीवर भी हो सकता है। लोअर एंड ऑफ एसोफेगस में जहाँ वो बताता है पोर्टो केवल एनास्टोमोसिस का, तो वो कहता है कि एसोफेगियल वेन ड्रेन करती हैं लेफ्ट गैस्ट्रिक वेन में और हेमी एजाइगस वेन में। लेफ्ट गैस्ट्रिक वेन आगे पोर्टल वेन में जाती है और इन्फीरियर वेना कैवा में ड्रेन होती है। हेमी एजाइगस वेन वेना एजाइगस में जाती है और वो सुपीरियर वेना कैवा में ड्रेन करती है। नेक्स्ट हमारा ये चीज़ तो हमें पता ही है कि ब्लड लीवर को 80% सप्लाई पोर्टल वेन से आती है और सिर्फ 20% सप्लाई ब्लड सप्लाई हेपेटिक आर्टरी से आती है। ये टेबल भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पोर्टल और सिस्टमिक शंट के ट्रिब्यूटरीज, इसको भी आपको याद करना पड़ेगा और ये तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत दफ़ा पेपर्स में स्टेजेस में आया हुआ है, तो ये हम देख लेते हैं। पहले बात ये कि हमने किन पे इन तीन एनास्टोमोसिस की अभी बात की कि एसोफेगस, रेक्टम और अम्बिलिकस में होते हैं। आर्टरीज उनकी वे देख लेते हैं, वेन्स उनकी। पोर्टल वेन इसकी होगी लेफ्ट गैस्ट्रिक वेन और वहाँ पे एसोफेगियल वेन में, एसोफेगस वाले पार्ट की। रेक्टम में वहाँ होगी सुपीरियर रेक्टल वेन और यहाँ पे मिडल और इंफीरियर रेक्टल वेन। अम्बिलिकस के लेवल पे पोर्टल वेन होगी यहाँ पे para umbilical vein along ligamentum teres जो आती है, और यहाँ पे आएगी सिस्टमिक वेन्स कौन सी, ऊपर से आएगी सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक, लेटरल थोरेसिक, नीचे से आएगी इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक और इसके अलावा साइड से दोनों पोस्टीरियर इंटरकोस्टल और लंबर वेन्स भी आती हैं। एक इसका पोस्टीरियर एब्डोमिनल वॉल है, पीछे की तरफ भी है एनास्टोमोसिस, जिसमें स्प्लेनिक वेन है पोर्टल की और रीनल वेन है सिस्टमिक की, ये दोनों भी मिलती हैं, एनास्टोमोस करती हैं। अब एंड पे bare area of liver, falciform ligament और लिगामेंटम वेनोसम में आते हैं। बेयर एरिया ऑफ लीवर में पोर्टल रेडिसेस होती हैं डायफ्रेगमेटिक के साथ, और इसी तरह डायफ्रेगमेटिक वेन के साथ ही पैराअम्बिलिकल के साथ जब वो मिलती हैं तो वो फाल्सीफॉर्म लिगामेंट का है एनास्टोमोसिस का जंक्शन। और एंड पे लिगामेंटम वेनोसम वाला जंक्शन है जिसमें left branch of portal vein anastomose करती है इंफीरियर वेना कैवा के साथ। तो चैप्टर कंप्लीट।